हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बिल्कुल मस्त हैं, ठीक ठाक हैं और पढ़ाई लिखाई आप लोगों की अच्छे से चल रही है। मैं pkmishra आप लोगों का let's score100 पे welcome करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं resource planning in India. और before we start resource planning India, एक छोटा सा ना क्विक रिकैप करते हैं। पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने रिसोर्स प्लानिंग पढ़ा था एंड उसमें हम लोगों ने ये पढ़ा था कि क्यों रिसोर्स प्लानिंग जरूरी है, what is the need, what is the need और इंपॉर्टेंस ऑफ रिसोर्स प्लानिंग। तो हम लोगों ने छोटा सा एक लाइन का ये भी आंसर देखा था, just to you know summarise the topic कि resources are very vital and important, that's why we should you know plan the resources. But India के कॉन्टेक्स्ट में रिसोर्स प्लानिंग क्यों बहुत जरूरी है? क्यों? क्योंकि इंडिया में जो रिसोर्सेज का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत ही अनइक्वल और अनइवन है। अनइक्वल और अनइवन कैसे है? अनइक्वल इस तरीके से है, अनइक्वल और अनइवन इस तरीके से है कि जैसे आप लोगों ने देखा कि लास्ट वाली वीडियो में जो रिसोर्स प्लानिंग पे है उसमें देखा कि एक तरफ हमारा <clears throat> राजस्थान है वेस्ट में, जहां पे we have abundance of solar energy and <clears throat> wind energy. दूसरी तरफ but but Rajasthan lacks in water resources. दूसरी तरफ हमारा नॉर्थ ईस्ट में स्टेट बैठा है अरुणाचल प्रदेश, राइट। अरुणाचल प्रदेश में, राजस्थान में क्या लैक करता है? वाटर रिसोर्सेज। लेकिन अरुणाचल प्रदेश में क्या है? भरपूर वहां पे फॉरेस्ट एंड वाटर रिसोर्सेज है, वाटर बॉडीज हैं। राज-, अरुणाचल प्रदेश में ढेर सारी ब्यूटीफुल रिवर्स हैं, यानी वहाँ वाटर रिसोर्स की, वाटर रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है। जबकि राजस्थान में आज भी रूरल एरिया में राजस्थान के 3 से 4 किलोमीटर लोगों को वॉक करके, स्पेशली वीमेन को, आ, वाटर फेच करना होता है, राइट। और दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि, आ, आप लोग और मैं, यानी हम दोनों लोग मिल करके बोर्ड एग्जाम को प्लान कर रहे हैं, यानी we all are, uh, preparing for board exam March 2024। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, resource planning in India. तो रिसोर्स प्लानिंग मैं अकेले नहीं करूंगा, रिसोर्स प्लानिंग में आपका, आप लोगों का साथ मुझे चाहिए। तो आइए मिलकर के रिसोर्स प्लानिंग वाले टॉपिक को हम लोग शुरू करते हैं। सो बेसिकली रिसोर्स प्लानिंग जो है।
Resource planning is a complex process which involves, basically resource planning में थ्री स्टेजेस होते हैं, राइट। लेकिन एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि resource planning is a complex process. देखिए दोस्तों, रिसोर्स प्लानिंग एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस हो सकता है, लेकिन मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूं कि रिसोर्स प्लानिंग के जो थ्री स्टेजेस हैं उनको लर्न करना बिल्कुल ही आसान है। जी हाँ, बिल्कुल आसान है। कैसे? रिसोर्स प्लानिंग को हम लोग एक ट्रिक से लर्न कर रहे हैं, वो ट्रिक है ईएमआई। हाँ हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, ईएमआई। आप हो गए सर ये ईएमआई क्या है? अरे भाई आप लोग जानते हो, गुड़िया आपसे ही कह रहा हूँ, ईएमआई। अरे आपकी स्कूटी की ईएमआई हर महीने जाती है ना। अरे पापा जी या भैया जो ईएमआई हर महीने आपको बर्थडे जो स्कूटी मिली थी, हाँ हाँ उसी की बात कर रहा हूँ मैं। चलिए दोस्तों, जोक्स का पार्ट। तो ईएमआई की हेल्प से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। ईएमआई, सो ये ईएमआई जो है बहुत काम की है resources के थ्री, रिसोर्स प्लानिंग के थ्री स्टेजेस को लर्न करने में। तो देखते हैं, जो ई है, E stands for evolving, M stands for matching, ये and I, I stands for identification. तो ये हो गया हमारा ई एम आई। तो फिर से एक बार हम लोग रिकॉल करने की कोशिश है। E for, E for evolving, M for matching, I for identification. इसकी हेल्प से अगर आपको ये ई एम आई का फर्स्ट इनिशियल से याद रहेंगे ना, इनिशियल वर्ड्स, तो ये जो थ्री प्रोसेस हैं इजीली आप लोग रिकॉल कर पाएंगे, रिकॉल कर पाएंगे। आइए देखते हैं। सो इसमें लिखा हुआ है, तो क्वेश्चन क्या पड़े, क्वेश्चन क्या बनेगा, हम लोगों ने ऑलरेडी क्वेश्चन डिस्कस कर लिया है कि what are the three different stages या what are the three stages of resource planning, right, जो कि एक रिसोर्स प्लानिंग एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। आइए देखते हैं। पहला है हमारा आइडेंटिफिकेशन, पढ़ते हैं। सो यह है कि identification and inventory of resources. पहला टॉप, पहला स्टेज क्या है? थ्री स्टेजेस में से पहला स्टेज क्या है? Identification and inventory of resources across the regions of the country. कहने का मतलब यह है कि हमारी कंट्री में कोल कितना है, वाटर resources कितने हैं, आयरन ओर कितना है, पेट्रोलियम कितना है, इन सब की आइडेंटिफिकेशन होनी चाहिए प्लेसेस की कि किन प्लेसेस पे हैं, एंड इनकी इन्वेंट्री बननी चाहिए, मतलब एक लिस्ट तैयार होना चाहिए कि किस स्टेट में या किस रीजन में कौन सा रिसोर्स अवेलेबल है, राइट। इसका भी ना एक प्रोसेस होता है, आइडेंटिफिकेशन एंड इन्वेंट्री की भी एक प्रोसेस होती है। आइए समझते हैं कि what what all does it involve. Means identification and inventory बनाने से पहले और भी कुछ होमवर्क करना पड़ता है। आइए देखते हैं, जिसमें आपका सबसे पहले सर्वे इन्वॉल्व है, right. See see identification and inventory of resources involves surveying. पहले गवर्नमेंट सर्वे कराती है कि किस रीजन में, किस स्टेट में, किस प्लेस पे कौन सा मिनरल अवेलेबल है, तो पहले सर्वे होता है। अब जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, इंडिया का मैप की हेल्प से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। जैसे ये कि ये हमारा है मध्य प्रदेश, राइट, ये हमारा मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश का एक सिंगरौली जगह है, सिंगरौली, मध्य प्रदेश का एक सिंगरौली है, राइट। ये बेसिकली इसमें हम लोगों ने एग्जांपल लिया है कोल माइंस का, कि इंडिया के किन किन स्टेट्स में कोल माइंस मिलते हैं। तो हमने एक जगह को आइडेंटिफाई किया कि भाई मध्य प्रदेश, पूरे मध्य प्रदेश में तो है नहीं, मध्य प्रदेश में एक पर्टिकुलर एरिया कौन सा है, सिंगरौली को हमने आइडेंटिफाई कर लिया, राइट। सर्वे सर्वे के थ्रू सर्वे के थ्रू हम लोगों ने आइडेंटिफाई कर लिया कि मध्य प्रदेश के सिंगरौली में। उसके बाद आप और देख सकते हैं, यह हमारा छत्तीसगढ़ है, आप लोग देख सकते हैं ये छत्तीसगढ़ है, राइट। छत्तीसगढ़ का कौन सा, कोरबा। और ये हमारा उड़ीसा है, उड़ीसे का, उड़ीसा कौन से प्लेस में है कोल, तालचेर, राइट। तो ये पहले प्लेसेस आइडेंटिफाई करे जाते हैं, राइट, सर्वे के थ्रू। उसके बाद दूसरा, दूसरी स्टेप के, दूसरी स्टेप नहीं, इसी में पहले स्टेप में ये इन्वॉल्व है। सर्वेइंग के बाद है मैपिंग, राइट। जैसे पूरी स्टेट की सर्वे हुई, सर्वे के बाद मैपिंग करके जीरो इन किया गया कि भाई मध्य प्रदेश में सिंगरौली में कोल है, राइट। उसके बाद कर, क्या करेंगे, सर्वे हो गया हमारा, सर्वे के थ्रू पता चला गया कि किस स्टेट के किस प्लेस में है। फिर उस पर्टिकुलर प्लेस की मैपिंग करी। जाहिर सी बात है कि जो मध्य प्रदेश का ये जो सिंगरौली प्लेस है, तो पूरे सिंगरौली में कोल थोड़ी फैला है, सिंगरौली में किसी एक पर्टिकुलर रीजन में होगा, एरिया में होगा, तो उसको क्या किया, पहले सर्वे करके मध्य प्रदेश, पहले पूरे मध्य प्रदेश का सर्वे हुआ, सर्वे में पता चला सिंगरौली में है। अब सिंगरौली में, पूरे सिंगरौली में थोड़ी है, उसको एक जहां पे कोल है उसको क्या करेंगे, मैपिंग करेंगे उस एरिया की और उसको इनक्लोज कर देते हैं कि भाई ये यहाँ पे कोल है, या पेट्रोलियम भी हो सकता है, या जो भी हो, डिपेंडिंग ऑन कौन सा मिनरल वहाँ पे मिलता है। तो सर्वे हो गया, मैपिंग हो गया, उसके बाद qualitative and quantitative estimation, qualitative and quantitative estimation. तो पहले हम लोग समझते हैं क्वालिटेटिव। अब जैसे हम लोग कोल का एग्जांपल ले रहे हैं तो इसमें हम लोग ये समझेंगे कि जो मध्य प्रदेश के सिंगरौली में या उड़ीसा के तालचेर में, मध्य प्रदेश के सिंगरौली में या उड़ीसा के उड़ीसा के तालचेर में या छत्तीसगढ़ के कोरबा में जो कोल है, कोल भी कई तरह का होता है, आप लोग जानते हैं, पीटा, बिटुमिनस, एंथ्रेसाइट, एक और होता है, आप लोग कमेंट में करके बताएं कि वो कौन सा कोल होता है। बेसिकली जो पीटा होता है उसमें केवल 40% कार्बन होता है, और जो एंथ्रेसाइट होता है वो बेस्ट क्वालिटी कोल होता है। क्यों? क्योंकि उसमें 80 टू 90% कार्बन पाया जाता है। तो सबसे घटिया क्वालिटी का कोल कौन सा हो गया? पीटा, PETA। और सबसे अच्छी क्वालिटी का कोला, कोयला कौन सा होता है, कोल कौन सा होता है? एंथ्रेसाइट, राइट। तो बेसिकली हम्म क्वालिटेटिव, तो हमने पता कर लिया किस क्वालिटी का कोल है, राइट, किस क्वालिटी का कोल है, उसी के डिपेंडिंग ऑन that उसके यूजेस भी डिसाइड किए जाते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करें, क्वांटिटेटिव एस्टिमेशन, क्वालिटी पता चल गई, क्वालिटी का एस्टिमेशन हो गया कि किस क्वालिटी का, फिर कितनी क्वांटिटी में है ये भी बहुत मायने रखता है, राइट। उसके बाद क्या होगा अगला step, measurement of the resources. देखो यहाँ पे क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एस्टिमेशन हुआ था एक कि चलो हाँ यार जो एस्टिमेट होता है थोड़ा बहुत ज़्यादा हो सकता है, कम हो सकता है, बट उसकी मेजरमेंट भी करी जानी जरूरी है कि भाई अगर यहाँ पे इतने इन्वेस्टमेंट होगी, इतने लोग काम पे लगेंगे तो कितनी किस क्वालिटी का कोल निकलेगा और कितनी क्वांटिटी में निकलेगा, ये बहुत जरूरी होता है। तो दोस्तों हम लोगों ने पहला देखा क्या है हमारा identification. Basically there are three steps, basically there are three stages of planning process, right. तो पहला हमारा क्या हो गया, आइडेंटिफिकेशन एंड इन्वेंट्री। और आइडेंटिफिकेशन और इन्वेंट्री, इन्वेंट्री मतलब क्या होता है? इन्वेंट्री मतलब उसकी एक लिस्ट तैयार करना resources की। सो आइडेंटिफिकेशन एंड इन्वेंट्री हमारी हो गई, राइट। और आइडेंटिफिकेशन और इन्वेंट्री के लिए क्या करना पड़ता है? सर्वे करना पड़ता है, मैपिंग करनी पड़ती है, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एस्टिमेशन करना होता है, राइट। उसके बाद मेजरमेंट करता है कि भाई जितना हम लोगों का एस्टिमेशन था उतना ही है या थोड़ा बहुत कम है, थोड़ा बहुत ज़्यादा है। ये क्लियर हो गया, पहला स्टेज हो गई रिसोर्स प्लानिंग की।
दूसरा हम लोग देखते हैं, ये हमारा कंप्लीट हो गया। दूसरा हम लोग देखेंगे इवॉल्विंग अ प्लानिंग स्ट्रक्चर। इसका मतलब क्या होता है, हम लोगों ने क्या किया कि सर्वे कर लिया, मैपिंग कर ली, आइडेंटिफाई कर लिया क्वालिटी एंड क्वांटिटी। उसके बाद इतने से तो काम नहीं होगा, रिसोर्स अपने आप अपने आप तो बाहर आएगा नहीं। उसके बाद हम लोगों को इवॉल्विंग अ प्लानिंग स्ट्रक्चर कि वहाँ पे किस तरह की टेक्नोलॉजी, यानी कौन कौन सी मशीन्स की रिक्वायरमेंट होगी कोल माइन से कोल निकालने के लिए, किस तरह के एक्सपर्ट्स की रिक्वायरमेंट होगी, इंजीनियर्स या जिन जिन लोगों को माइनिंग की ज़्यादा नॉलेज है, क्योंकि कई बार डेंजर भी इन्वॉल्व होता है। तो सुटेबल एंड लेटेस्ट टेक्नोलॉजी देखते हैं, स्किल्ड लोगों की ज़रूरत होती है। उसके बाद देखिए अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी हमें चाहिए होती है, skilled man power man power and skilled people चाहिए होते हैं, एंड इंस्टीट्यूशनल सेटअप। दोस्तों आप लोगों को वो वाला डायग्राम याद है, ये वाला आ, थोड़ी सी छोटी सी बनेगी, यहाँ पे जगह कम है। ये वाला डायग्राम याद है जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था, जिसके सेंटर में ह्यूमन बींग्स, राइट, और उसके बाद यहाँ पे नेचर, टेक्नोलॉजी एंड इंस्टीट्यूशंस, वही चीज़ फिर आ गई। तो कोई भी रिसोर्स हो, हर रिसोर्स की प्लानिंग के लिए हर कंट्री एक डेडिकेटेड डिपार्टमेंट बनाती है। तो बेसिकली हम लोग कोल के एग्जाम्पल से पढ़ रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे कोल के डिपार्टमेंट को कौन हैंडल करता है? Coal ministry of India, right. तो देखते हैं, तो कोल मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है सारी, जो पहला स्टेज था ये कोल मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया ने किया। अगर इसी तरीके से अगर पेट्रोलियम का होगा तो वो दूसरी मिनिस्ट्री देखेगी, वाटर resources का होगा तो दूसरी मिनिस्ट्री देखेगी। आप लोग प्लीज़, वो मेरी फर्स्ट वीडियो है, आप लोगों को आ, वो लिंक लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं शेयर कर दूंगा, आप लोग देख लेना, आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से इंस्टीट्यूशंस इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं रिसोर्स प्लानिंग में या रिसोर्स resources के यूटिलाइजेशन में, या resources को देखो, जो resources होते हैं ओरिजिनली तो हम उसे ऐसे लेके उठा के यूज़ तो कर नहीं सकते ना, तो टेक्नोलॉजी की हेल्प से हम लोग रिसोर्स टेक्नोलॉजी की हेल्प से resources के साथ इंटरेक्ट करते हैं और इंस्टीट्यूशंस बनाते हैं। तो ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और इन इंस्टीट्यूशंस की हेल्प से ही इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बढ़ावा मिलता है या एक्सेलरेशन मिलता है, राइट। वो वाला वीडियो जरूर देखिएगा, आप लोगों को समझ में आएगा काफ़ी अच्छे से। सो, एक बार फिर से देख लेते हैं, evolving a planning structure endowed with appropriate technology, इसे आप लोग प्लीज़ याद करते जाइए। Appropriate technology, skill and institutional setup for implementing resource development, right. तीन चीजें रिक्वायर्ड हैं, क्या? टेक्नोलॉजी, इंस्टीट्यूशनल सेटअप और स्किल।
राइट। अब हम लोग देखते हैं थर्ड स्टेज कौन सी है हमारी। थर्ड स्टेज है हमारी matching the resources, resource development plan with overall national development plans. दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं दिन ब दिन population is growing, cities are expanding, तो ये गवर्नमेंट एजेंसीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आज से टेन ईयर्स के बाद या आने वाले ट्वेंटी ईयर्स के बाद पॉपुलेशन ग्रोथ को ध्यान में रखते हुए कितने ज़्यादा resources की ज़रूरत पड़ेगी, कितने ज़्यादा। अच्छा, जब व्हेन सिटीज़ आर एक्सपेंडिंग तो कैसे हो रहा है, ज़्यादा power, more power, more power generation requirement will be there, more houses will be constructed, more manufacturing will be required of goods, right. तो जो गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, यहाँ पे चूंकि हम लोग कोल का एग्जांपल ले रहे हैं तो कोल के एग्जांपल से देखेंगे कोल मिनिस्ट्री की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि टेन ईयर्स में जो कोल की डिमांड बढ़ेगी तो उसको वो कैसे प्लान करेंगे। जो न्यू प्लेसेस आइडेंटिफाइड है, मीन्स कोल स्टॉक को मेंटेन रखेंगे so that thermal power plants में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती रहे। और ये जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, केवल थोड़ा सा क्विक रिमाइंड करा रहा हूँ आप लोगों को, जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है क्या होता है, ये आप लोग जानते हैं ना कि और हमारे हाउस होल्ड के लिए ज़रूरी होती है, हाउस होल्ड के साथ साथ डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ को भी ये पावर सप्लाई होती है। तो इस तरीके से ये हो गया। तो matching the resources development plan with the overall national. अब देखिए जो गवर्नमेंट का नेक्स्ट टेन टू फिफ्टीन ईयर्स के लिए जो भी प्लान है तो resources को उसी ध्यान में रख करके डेवलप किया जाए। एग्जांपल हम लोग और ले सकते हैं, सपोज जैसे गवर्नमेंट का ये प्लान है कि भाई नेक्स्ट टेन ईयर्स में इंडिया के हर विलेज को इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। अब इलेक्ट्रिसिटी के लिए कोल चाहिए, जैसा कि हम लोग पहले ही डिस्कस कर सकते हैं। जैसे कि एक और एग्जांपल ले सकते हैं कि गवर्नमेंट, हमारा नेशनल प्लान ये है कि हमारा हमारा ये नेशनल प्लान है कि टैप वाटर इंडिया के रिमोटेस्ट विलेज विलेजेस में हर घर तक पहुंचे, तो इसके लिए क्या है, water resource ministry will ensure, right. तो अगर हमने यहाँ पे वाटर का एग्जाम्पल लिया होता तो इंस्टीट्यूशन कौन सा होता है, वाटर होता है, मतलब वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री होती। तो इस एग्जाम्पल की हेल्प से हम लोग समझ सकते हैं कि सबसे पहले हमने क्या किया, आइडेंटिफाई किया resources को, ईएमआई का यहाँ पे आया है आइडेंटिफाई, एम का, फिर हम लोगों ने उसे क्या किया, मैच किया, किससे मैच किया, नेशनल नेशनल डेवलपमेंट प्लान से। फिर हमने ई से क्या किया, इवॉल्व किया, क्या इवॉल्व किया, planning structure. And planning structure evolve करने में हमें क्या क्या लगता है, technology, skill and institutional setup. So I hope आप लोगों को ईएमआई का जो एग्जाम्पल था वो हेल्पफुल लगा, और ईएमआई के हेल्प से हम लोग जो रिसोर्स प्लानिंग के थ्री स्टेजेस होते हैं हम इसे लर्न कर सकते हैं। और इनिशियल अगर आप लोगों को ईएमआई याद रहेगा ना, बाकी अपने आप याद आ ही जाता है, I assure you. आप लोगों ने भी ये एक्सपीरियंस किया होगा।
Now we can, और एक चीज़ और, और इसमें ना कुछ ये जो हमारा पहला स्टेप है, इसमें जो ये कीवर्ड्स हैं, please pay attention to this, surveying, mapping, qualitative and quantitative estimation. While writing answer आप लोग इसे जरूर लिखेंगे। ये क्वेश्चन दो या तीन नंबर में आ सकता है, राइट। चलिए, now we will move on to the next slide which is the continuation of the same. अब हम लोगों ने पढ़ा कि रिसोर्स प्लानिंग के थ्री स्टेजेस होते हैं, तो जाहिर सी बात है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया resources की वैल्यू से परिचित है, क्योंकि आ, हम लोगों का बहुत ज़्यादा in the hands of Britishers when India was under British regime, जैसा कि आप लोग जानते हैं, तो resources का बहुत ज़्यादा उन्होंने एक्सप्लॉइट किया, हमें एक तरीके से कंगाल बना के चले गए, राइट। तो resources की वैल्यू को हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया समझती तो थी। तो आज़ादी के ठीक बाद से ही, जैसा कि यहाँ पे लिखा है, देखते हैं, India has made concerted efforts, India has made concerted efforts for achieving the goal of resource planning right from the first five year plan. Independence के बाद, आफ्टर we got freedom, जो हमारा फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था, इससे पता चलता है कि you know government of India या हमारे कंट्री के जो लीडर्स हैं वो कितने सीरियस हैं रिसोर्स प्लानिंग को लेकर या resources की के कंजर्वेशन को लेकर। नाउ विल सी नेक्स्ट है हमारा, the availability of resources is a necessary condition for the development of any region. A necessary condition. साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि रिसोर्स तो बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि रिसोर्स हमारे लिविंग स्टैंडर्ड को मेंटेन करने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए तो ज़रूरी होते ही हैं। लेकिन केवल resources का मौजूद होना ही काफ़ी नहीं होता। Availability of resources must be accompanied with technology and institutional setup. Another example, another example जहां पे इंस्टीट्यूशनल सेटअप जो ट्रायंगल था, जो इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में है, आप लोग जाके देख सकते हैं। सो इंस्टीट्यूशनल सेटअप एंड टेक्नोलॉजी बहुत ज़रूरी होते हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, राइट। देखते हैं इसे पूरा। The availability of resources is a necessary condition for the development of any region, but mere availability of resources in the absence of corresponding changes in the technology and institutions may hinder the development. What does that mean? It means natural resources की अवेलेबिलिटी के साथ ही साथ latest technology and institutional development. क्यों? क्यों इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट? क्योंकि इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट इंस्टीट्यूशन जो होगा वो प्लान करेगा। जैसा कि अब हम लोग पिछली स्लाइड में पढ़ रहे थे कि जो इंस्टीट्यूशन होता है वो जो, जो पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशंस होता है, चाहे वो वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री हो, चाहे वो कोल मिनिस्ट्री हो, गवर्नमेंट का जो नेशन को लेकर जो डेवलपमेंटल प्लान होता है उस प्लान को ध्यान में रख करके वो उस पर्टिकुलर रिसोर्स को, कोल मिनिस्ट्री कोल को डेवलप करेगी। कोल को डेवलप करेगी मतलब वो उसका माइन से निकाला जाना एंड कंटी, प्रॉपर स्टॉक मेंटेन रखना। Water resource ministry water supply को की प्लानिंग को इंश्योर करेगी so that water supply continue बनी रहे, राइट। तो ये वैल्यू होती है एक, और उसके लिए institutional setup as well as technology, latest technology बहुत ही ज़रूरी है। तो पहले हमने देखा कि भाई इस टॉपिक में हम लोगों ने ये बेसिकली इस, इस पॉइंट में हम लोगों ने देख लिया कि अवेलेबिलिटी ऑफ resources के साथ साथ टेक्नोलॉजी एंड क्या, टेक्नोलॉजी एंड इंस्टीट्यूशनल प्लानिंग बहुत ज़रूरी होती है। नेक्स्ट देखते हैं, देर आर मेनी रीजंस, समझते हैं, there are many regions in our country that are rich in resources. अगर हम लोग जो रिसोर्स डेवलपमेंट टॉपिक था पिछला वाला, अगर हम लोग उसे पढ़ें तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था, हम लोगों ने उसमें पढ़ा था कि रिसोर्स रिच, रिसोर्स रिच स्टेट्स कौन-कौन से हैं। रिसोर्स रिच स्टेट्स हैं हमारे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड। लेकिन दोस्तों आप लोग, अ, देखिए किसी स्टेट के लोगों को मैं, आ, मतलब ऑफेंड नहीं कर रहा हूँ, बट मेरा ये कहना है कि देखिए इतने रिच resources, यानी वहाँ पे मिनरल एंड कोल resources इतना ज़्यादा होने के बावजूद भी वो लोग, ये जो स्टेट्स हैं, चाहे जो हमारा है मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है और जो झारखंड है, वो इंडिया के इकोनॉमिक, इकोनॉमिकली डेवलप्ड स्टेट में नहीं काउंट किया जाता, नहीं आते इसलिए नहीं काउंट किया जाता, राइट। तो मियर रिसोर्स है, यहाँ पे resources तो बहुत हैं, बट यहाँ पे लैक, लैक क्या हुई, यहाँ पे लैक हुई इंस्टीट्यूशनल प्लानिंग। क्या लैक हुई? Institutional planning and टेक्नोलॉजी की, इंस्टीट्यूशनल प्लानिंग और टेक्नोलॉजी की लैक हुई, right. But, but these are included in economically backward regions. तो बेसिकली हम लोगों ने क्या पढ़ा, जो, जो फर्स्ट लाइन हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा, जो फर्स्ट पॉइंट हम लोगों ने पढ़ा था, फर्स्ट पॉइंट में, फर्स्ट पॉइंट में हम लोगों ने ये पढ़ा था ना कि भाई mere availability of resources is not enough, we need to have technology and institutional development, right. तो इसमें हमने एग्जाम्पल भी देख लिया। क्या एग्जाम्पल देखा, एक बार क्विक करते हैं। हमने देखा कि मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, plenty of mineral and, uh, coal resources available है, बट ये हमारी कंट्री के इकोनॉमिकली डेवलप्ड स्टेट्स में नहीं आते, बैकवर्ड स्टेट्स में आते हैं, जो कि यहाँ आपने देखा। But these are included in, in economically backward regions. Next हमारा पॉइंट क्या है देखते हैं। On the contrary there are some, there are some regions which have a poor resource base but they are economically developed. हमारे इंडिया में कुछ ऐसे रीजन्स एंड स्टेट्स हैं, वहाँ पे प्लेंटी अमाउंट में मिनरल्स एंड कोल या और भी अदर resources अवेलेबल नहीं है, बट वो इकोनॉमिकली डेवलप्ड हैं। क्यों इकोनॉमिकली, क्यों वो इकोनॉमिकली डेवलप्ड है? क्योंकि उनके यहाँ इंस्टीट्यूशनल प्लानिंग है और टेक्नोलॉजी का उन्होंने भरपूर इस्तेमाल किया। resources नहीं थे लेकिन उन्होंने इंस्टीट्यूशनल प्लानिंग थी और टेक्नोलॉजी की हेल्प से resources बाहर से लेकर के, जैसे कि जो झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ से जो भी resources आते हैं अदर स्टेट्स में, जैसे एग्जांपल लेते हैं, ये कौन से स्टेट्स हैं जिनके यहाँ बहुत in terms of, in terms of resources बहुत रिच तो नहीं है, लेकिन वो इकोनॉमिकली डेवलप्ड हैं। कौन कौन से? महाराष्ट्र है, गुजरात है, कर्नाटका है, I am sorry दोस्तों कर्नाटका नहीं है, महाराष्ट्र है, गुजरात है, तमिलनाडु है, ये इकोनॉमिकली डेवलप्ड स्टेट्स हैं। दो these, दो these states means Maharashtra, Gujarat and Tamil Nadu, these, these three states are, these three states do not have that much amount of you know coal or other resources which these states, कौन कौन से? झारखंड, मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़, या उड़ीसा भी ले सकते हैं, उड़ीसा भी बहुत रिसोर्स रिच स्टेट है बट वो भी इकोनॉमिकली बैकवर्ड ही है, right. So on the contrary there are, ये हमारा हो गया।
ठीक है दोस्तों, आप लोग कमेंट करके बताएं कि इंडिया के फाइव स्टेट्स कौन कौन से हैं, जो एग्जांपल हम लोगों ने लिए इसके अलावा कि फाइव स्टेट्स कौन कौन से हैं जो काफ़ी इन टर्म्स ऑफ resources काफ़ी रिच हैं बट फिर भी वो इकोनॉमिकली बैकवर्ड हैं। पांच ऐसे स्टेट्स के नाम बताएं और पांच ऐसे स्टेट्स के नाम भी आप लोग कमेंट में बता सकते हैं जिनके पास जिनके पास resources इतने ज़्यादा नहीं हैं बट वो इकोनॉमिकली डेवलपमेंट, दो पांच तो ज़्यादा हो जाएगा, तीन भी हम लोग कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं हम लोग, और उसमें जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हैं, यहाँ पे भी ये देखो छत्तीसगढ़ है जो कि बहुत ज़्यादा रिसोर्सफुल है, रिसोर्स रिच कंट्री है, रिसोर्स रिच स्टेट है, नॉट कंट्री, है ना, तो फिर भी इकोनॉमिकली बैकवर्ड है। और ये हमारा गुजरात है जहाँ पे उतने resources नहीं हैं जितने कि झारखंड में है, लेकिन गुजरात और झारखंड में बहुत ही फ़र्क है इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। अच्छा, इस एग्जाम्पल को, इसी सेम कॉन्सेप्ट को हम लोग ना इंटरनेशनल यानी अदर कंट्रीज़ का एग्जाम्पल भी लेके समझ सकते हैं। हालांकि हम इसमें resource planning in India पढ़ रहे हैं, लेकिन जस्ट टू अंडरस्टैंड कि institutional and technology, institutions and technology कितनी इंपॉर्टेंट होते हैं। अब जैसे जापान का एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, जापान और रशिया का एग्जाम्पल लेंगे। रशिया में बहुत ज़्यादा मिनरल्स हैं, कोल है, नेचुरल गैस है, बट रशिया एक डेवलप्ड कंट्री नहीं है, आप लोग जानते हैं। लेकिन जापान, जापान के पास रशिया के कंपैरिजन में तो कुछ भी नहीं है resources, नेचुरल resources, लेकिन जापान फिर भी एक डेवलप्ड नेशन है, आप लोग जानते हैं इस चीज़ को, राइट। चलो यूएस का एग्जाम्पल लेते हैं। यूएस के पास इंस्टीट्यूशंस भी है, टेक्नोलॉजी है, resources भी है। तो इस एग्जाम्पल से हम क्या समझ, देखो यूएस के पास resources भी है, टेक्नोलॉजी भी है और इंस्टीट्यूशन भी है। इन तीनों को कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स हुआ, क्या हुआ, वो डेवलप्ड कंट्री, वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल कंट्री है। तो हम लोग इसे कैसे समराइज कर सकते हैं, हम लोग इस टॉपिक को बेसिकली इन पॉइंट्स को, ये हमारे जो थ्री पॉइंट्स हैं, ये फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, इन थ्री पॉइंट्स को ऐसे समराइज कर सकते हैं कि only availability of the natural resources is not enough, we have to make institutional and institutional arrangements which in turn will, you know, institutional arrangement हो जाएगा तो टेक्नोलॉजी आ ही जाएगी। सो क्या हुआ, रिसोर्स हो गया। एक बार हम ट्रायंगल की हेल्प से समझते हैं क्या चाहिए। ये रिसोर्स हो गया, ये टेक्नोलॉजी हो गई और ये इंस्टीट्यूशन हो गया, क्योंकि इंस्टीट्यूशन बहुत ज़रूरी है, इंस्टीट्यूशन ही तो प्लानिंग करता है, राइट। तो इस तरीके से ये जो हम लोगों ने जो डायग्राम फर्स्ट पेज पे ही आपकी एनसीईआरटी की बुक में है, ये डायग्राम से अब आप लोग बेहतर रिलेट कर पाएंगे, राइट। चलिए अब हम लोग will move on to the next slide.
Next slide is about, उससे पहले एक हम लोग एक क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हैं uh, जो अभी हम लोगों ने टॉपिक ख़त्म किया बेसिकली कि only availability of resources is not important, it must be accompanied with you know institutional planning and technology. इस पे क्या क्वेश्चन, इस पे तीन नंबर का क्वेश्चन आ सकता है कि explain why is institutional and technological development is also necessary for the development of a region or area or a country, right? आइए देखते हैं हम लोग इस पे ना फाइव मार्क्स का भी क्वेश्चन बनता है, जो पिछला वाला टॉपिक हम लोगों ने किया resource technology and institutional development, five marks का भी बनता है। बट एक बार हम लोग ना ये वाला टॉपिक, बिकॉज दोनों दोनों फिर दोनों पैराग्राफ ना कंबाइंड हो जाएगा, तो इसको समझ लेते हैं, फिर हम लोग देखते हैं क्या क्वेश्चन बन सकता है इस पर। तो देखते हैं, the history of colonization reveals rich resources in colonies were the main attractions for the foreign invaders. दोस्तों मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि Dutch, Portuguese, French and Britishers India में क्यों आए, राइट। और फ्रेंड्स एक ज़रूरी चीज़ आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था, जो ये कलर्ड लाइंस होती हैं, हाईलाइटेड लाइंस होती हैं, ये सारे कीवर्ड्स होते हैं। आप लोग जब वीडियो सुने तो इन कीवर्ड्स या वीडियो देखें तो इन कीवर्ड्स पे ज़्यादा अटेंशन पे करना। इन लोग इन लाइंस को, इन कीवर्ड्स को हाईलाइट करने का मकसद यही होता है ताकि आप लोग इसे समझेंगे, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड अगर इन कीवर्ड्स को आप लिखेंगे, अभी देखिए आप लोगों की यूटी आने वाली है, आप लोग अपने स्कूल के यूटी या बोर्ड एग्जाम या प्री बोर्ड में कहीं भी लिखेंगे तो आई श्योर हूँ कि आप लोगों को अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो ये जो हाईलाइटेड कीवर्ड्स होते हैं, आपको बहुत कलरफुल जो दिख रहा है इंद्रधनुष जैसा, इसका यही मकसद होता है। So please pay special attention to these keywords. तो coming back to this point, you know, जैसा कि आप लोग जानते हैं, uh, कहा जाता है कि इंडिया सोने की चिड़िया थी। वास्तव में हम वो इसी टर्म में बोला जाता है कि इंडिया के पास बहुत ज़्यादा resources थे और इन्हीं resources को हासिल करने के लिए लोग पहले एज अ ट्रेडर आए, बाद में उन्होंने you know उनको लगाया कि वो जो ट्रेड था वो स्पाइसेस का, टेक्सटाइल का, वो काफ़ी you know लोगों के लिए प्रॉफिटेबल था। तो उन्होंने लगाया यार कि क्यों नहीं इस कंट्री पे you know कब्जा ही कर लिया जाए, इस कंट्री पे को डोमिनेट करके इस पे अधिकार ही करते कर लेते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। फाइनली उन्होंने वही किया। वो केवल इंडिया के साथ ही नहीं, चाहे अफ्रीका ले लो और other parts of the world ले लो, ये यूरोपियंस ने इनिशियली जितने भी कोलोनाइजर्स थे उन्होंने दुनिया के अन्य countries, other other countries of the world के साथ भी यही किया to capture their resources, right.
देखते हैं, it was, it was primarily the higher level of technological development of the colonizing countries that help them to exploit resources of their regions and establish their supremacy. अब देखते हैं, अब जाहिर सी बात है इंडियन किंग्स और एम्परर्स ऐसे थोड़ी बोला कि हाँ जी आ जाओ, हम हार जाते हैं, आप जीत जाओ, आप राजा बनो, हमें आप हमारे कंट्री का मालिक बन जाओ और आप राज करो जी, हम हमें जेल में डाल दो। They fought, they resisted, but they lost. Again technology का रोल आ गया। ये लोग स्वॉर्ड एंड स्पेयर से लड़ते थे, यानी तलवार और भाले से, उनके पास गन्स थी, है ना। टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी ने रोल प्ले किया ना, किसमें टेक्नोलॉजी ने रोल प्ले किया? उनकी विक्ट्री में, उनकी विक्ट्री में टेक्नोलॉजी ने रोल प्ले किया। एंड, एंड अपनी इस टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट की वजह से ही उन्होंने India and, India and other parts of the world के अदर कंट्रीज में भी उन्होंने अपने रूल को स्टैब्लिश किया, राइट। तो ये हमारा क्लियर हो गया। अगला हम देखते हैं, therefore resources can contribute to development only when they are accompanied by appropriate technological development and institutional changes. So जितने भी यूरोपियंस थे उन्होंने इंडिया के साथ ही अदर कंट्रीज को भी उन्होंने कॉलोनी बनाई ड्यू टू, पहला रीज़न क्या था? पहला तो उनको resources के लिए पहले उन्होंने ट्रेड किया, फिर उन्होंने क्या किया कि यार यहाँ इन resources, ये एक्चुअली यूरोप में बहुत, you know cold होती है, तो स्पाइसेस you know warm रखने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। And they you know they mostly most of them eat you know उनके यहाँ मीट का ज़्यादा you know non veg का ज़्यादा इस्तेमाल होता है, तो वो resources उनके लिए बहुत ज़रूरी थे। तो शुरुआत में जब यहाँ से स्पाइसेस ले जाते थे तो वहाँ उसको सेल करते थे, बहुत प्रॉफिट होता था। तो उनको लगा कि यार इस तरीके से अगर इतना प्रॉफिट हो रहा है ट्रेड करके, अगर इन कंट्री पे अगर अपना रूल इस्टेब्लिश कर लिया जाए तो फ़ायदा ही फ़ायदा रहेगा। वही उन्होंने किया। And not only this, to establish the you know their supremacy they fought with one another. And आप लोग जैसा कि जानते हैं ब्रिटिशर्स को you know victory milli. So basically what I am trying to highlight is technological supremacy and institutional setup बहुत ज़रूरी होता है, accompanied with you know availability of resources. Next हम लोग करते हैं, India has experienced all this. All this का मतलब इंडिया के resources को एक्सप्लॉइट किया गया अंडर ब्रिटिश रिजीम। आप लोगों को पता है यहाँ से वुड भी, इंडिया से बोट बनाने के लिए वुड भी वहाँ एक्सपोर्ट होता था ब्रिटेन में। तो इंडिया क्या ऑल दिस का मतलब ये हुआ कि इंडिया के, इंडिया के resources को, इंडिया के वैल्यूएबल नेचुरल resources को ब्रिटिशर्स या अदर यूरोपियंस इसीलिए एक्सप्लॉइट कर पाए क्योंकि उनके पास better technology and institutional setup था या चेंजेस थे। इंस्टीट्यूशनल चेंजेस मतलब as time changes you have to develop your institutions, नए नए तरीकों को अपनाना होता है, न्यू न्यू स्किल्स डेवलप करवानी होती है इंस्टीट्यूशंस में। तो ये हमारा क्लियर हो गया। नाउ लास्ट पैराग्राफ देखते हैं हम लोग। Therefore in India development in general and resource development in particular, इसको पहले समझते हैं। जो हमारे resources थे वो तो ढेर सारे resources यूरोपियंस लेके गए, स्पेशली ब्रिटिशर्स लेके गए, और उसके बाद आज़ादी के बाद हमने रिसोर्स प्लानिंग तो फर्स्ट फाइव ईयर में मेंशन किया, बट उनका जो इम्प्लीमेंटेशन था वो बहुत अच्छे से, उतने अच्छे से नहीं हो, हो पाया जितना कि गवर्नमेंट ने प्लान किया था। क्या हुआ, resources का इनडिस्क्रिमिनेट यूज हुआ। अब टॉपिक से रिलेट कर पा रहे हो आप लोग, जो इनडिस्क्रिमिनेट यूज हुआ resources का क्या हुआ था, समझ में आ रहा है? तीन तरह की प्रॉब्लम आई थी। पहली तरह की प्रॉब्लम क्या आई थी कि resources कॉन्सेंट्रेटेड हो गए, few due out of greed, few individuals के हैंड्स में resources कॉन्सेंट्रेटेड हो गए आज़ादी के बाद। दूसरा क्या हुआ, then society got divided into haves and have nots यानी रिच एंड पुअर। और तीसरा क्या हुआ, जो तीसरी प्रॉब्लम है तो वो ग्लोबल फेनोमेना हो गए, ग्लोबल इकोलॉजिकल क्राइसिस हो गई, राइट। चाहे आपका ग्लेशियर्स की मेल्टिंग हो, चाहे आपका ग्लोबल वार्मिंग हो, चाहे ओजोन लेयर डिप्लीशन हो, राइट। हम्म, सो देखते हैं, in India development does not only involve the availability of resources but also the technology, quality of human resources. Quality of human resources, quality of human resources का मतलब होता है कि how skilled are the people of a country. जितनी ज़्यादा स्किल सेट हायर होगी उतने ज़्यादा वो कंट्री डेवलप करेगी। बट यहाँ resources के कॉन्टेक्स्ट में हम देखते हैं कि resources तो हमारे पहले से कम हो गए, दो रीज़न, ब्रिटिशर्स लूट करके ले गए, दूसरा हमारे देश के जो फ्यू इंडिविजुअल्स जिनके हाथों में यू नो वेल्थ कॉन्सेंट्रेटेड है उसका इंडिस्क्रिमिनेट यूज़ किया, तो have nots rich and poor बन गए। तो बेसिकली इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में resources की प्लानिंग बहुत ही ज़रूरी है। तो human resource and the historical experiences of the people. तो हम लोग जो बात कर रहे थे कि इस पे फाइव मार्कर क्या क्वेश्चन बनेगा, फाइव मार्कर क्वेश्चन ऐसे बन सकता है इस पे कि Why is only availability of resources not enough? It must be accompanied by or accompanied with institutional and technological changes. Comment और एक्सप्लेन, इस तरीके का करके आ सकता है। यानी ये भी हो सकता है explain what kind of experiences did India have under British regime regarding this, regarding resource exploitation. तो वो पहला वाला जो प्रीवियस वाले स्लाइड है और ये लास्ट वाली स्लाइड, दोनों का कपल्ड होकर फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you so much.